कहते हैं कि अगर सच्चे मन से कोई भी मन्नत मा के दरवार में मांगी जाये तो बेच जरूर पूरी होती है ऐसा ही एक उधारन बिशब बिख्यात शक्ती पीट शीरी नैना देवी के दरवार में देखने को मिला जब यूबी लगनव निबासी सुनील जस्वाल ने बताया कि उसकी घरवाली साड़े तीन महीने से बेंटी लेटर पर थी लेकिन मा शीरी नैना देवी की मन्नत के बाद नॉर्मल डिलिवरी हुई उसके घर बेटी पैदा हुई जिसका नाम उन्होंने मा नैना देवी के नाम पर नैना रखा है कहते हैं कि अगर सच्चे मन से कोई भी मन्नत मांग के दरवार में मांगी जाये तो बेच जरूर पूरी होती है ऐसा ही एक उधारन बिशब बिख्या चक्तिपिर चिरी नैना देवी के दरवार में देखने को मिला जब यूपी लकनव निवाची सुनील जस्वाल ने बताय कि उसकी घरवाली साड़े तीन महीने से बेंटी लेटर पर थी लेकिन मा नैना देवी की मन्नत के बाद नोर्मल डिलिवरी हुई उसके घर बेटी पैदा हुई है जिसका नाम उन्होंने मा नैना देवी के नाम पर नैना रखा है उसकी बेटी नैना की मनोती लेकर उनका पूरा परिवार लकनव में मा नैना देवी के दरवार में नतमस तक होने के लिए पहुँचा है सुनील जस्वाल जब मां के दर्वार में पुछा तो मां के दर्शन और पूजा आर्शना के बाद पुजारी को अपनी आपवीती सुनाई सुनिल जश्वाल ने बताए कि बे पूरे परिवार सहित माता के दरवार में अपनी बेटी नैना की मनोती लेकर आया है क्योंकि उसकी घरवाली बहुत बिमार थी और साड़े तीन महीने तक बे बेंटी लेटर पर ही रही पूरा परिवार दुखी था लेकिन उसने माता नैन नैना देवी से मांगी और कहते हैं कि अगर सच्ची दिल से कोई भी अर्दाश की जाए तो बेट जरूर पूरी होती है और उसकी अर्दाश भी मातारानी ने सुनी और माता की ग्रिपा से उसकी घरवाली की नॉर्मल डिलिवरी हुई और कन्या पैदा हुई और उसका नाम माता शिरी नैना देवी के नाम पर नैना रख दिया और फिर नैना को लेकर पूरा परिवार मा के दरवार में पहुंचा पूरा परिवार माता के दरवार में नत मस्तक हुआ पूजा पाइठ हवन यग्य किया और खुशी-खुशी अपने घर को लोटे ती जो साड़े तीन मेन वेंटिलेटर पर थी और मेरे देल साल पेट भी खुला रहा है बाइपास सर्जिरी हुई उसके बाद मातारानी ने मेरी मुराद पूरी की और मुझे एक बेटी दिया जिसका नाम मैंने नायना रख था और नार्मल डिलिवरी हुई मातारानी के में हमने प्रात्ना किया था जो मेरी मननत पूरी हुई मा भगवती इसी तरह सब की मननत पूरी करें और मुझे जल्दी जल्दी अपने स्रीचरणों के दर्शन दें जै मातारानी